Hello everyone, welcome to how can help you channel. मैं हूं अभिजीत, आपका दोस्त इस चैनल का होस्ट। तो दोस्तों Facebook अकाउंट हैक होता है ये तो आप जानते ही हैं, बट वो हैक होता कैसे है? तो जो हैकर है वो किसी भी तरह से आपका Facebook यूजर नेम और पासवर्ड जान लेता है और जानने के बाद उसको ही यूज करके वो आपका fb अकाउंट को हैक कर लेता है। तो उससे बचना कैसे है? तो यार उससे बचने के लिए आपको two factor authentication को ऑन करना पड़ेगा। तो अभी आप सोचेंगे कि ये two factor authentication क्या है। तो यार ये जो two factor authentication है इसको अगर आप ऑन करेंगे तो यूजर नेम पासवर्ड के अलावा आपको और एक कोड यूज करना पड़ेगा आपका fb अकाउंट को login करने के लिए। और ये जो कोड है वो हर वक्त चेंज होता रहता है और इसके अलावा एक कोड को आप बस एक ही बार यूज कर पाएंगे। इसलिए क्या होगा, जो हैकर है वो किसी भी तरह से आपका यूजर नेम पासवर्ड जान भी लेता है, फिर भी वो आपका जो अकाउंट है उसे हैक नहीं कर पाएगा। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको वही बताऊंगा कि two factor authentication क्या है और उसको कैसे यूज करना चाहिए, और उसको अगर यूज करेंगे तो आपको एक बैकअप प्लान भी रेडी रखना है। तो वो बैकअप प्लान क्या है और उसको कैसे रेडी करना है वो सारे चीज मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। इसलिए आज का जो वीडियो है इसे अच्छे से एंड तक देखना गाइस। और गाइस अगर अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट चैनल को Subscribe कर दो, उसके साथ साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना। So let's start the video after a short intro.
तो guys Facebook two factor authentication को आप इंटरनेट ब्राउजर से भी ऑन कर पाएंगे, उसके साथ साथ Facebook ऐप से भी ऑन कर पाएंगे। तो इंटरनेट ब्राउजर का जो प्रोसेस है वो आप अपने मोबाइल से भी कर पाएंगे, उसके साथ साथ अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे भी कर पाएंगे। इसलिए मैं पहले आपको दिखाऊंगा कि इंटरनेट ब्राउजर से कैसे Facebook two factor authentication को ऑन करना है, उसके बाद Facebook ऐप से कैसे करना है वो भी दिखाऊंगा। तो गाइज इंटरनेट ब्राउजर के through Facebook two factor authentication को ऑन करने के लिए ऑब्वियसली सबसे पहले आपको इंटरनेट ब्राउजर ओपन करना पड़ेगा। और आप अपने मोबाइल से करते हैं तो यार गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लीजिए, और लैपटॉप या डेस्कटॉप से करते हैं तो कोई भी इंटरनेट ब्राउजर को आप ओपन कर सकते हैं। और करने के बाद आपको Facebook वेबसाइट को ओपन करना है और उसके बाद आपको login कर लेना है। तो आपका Facebook अकाउंट login हो जाने के बाद अभी ये जो ड्रॉप डाउन मेनू बटन है इस बटन के ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग्स को ओपन करना है। और सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद लेफ्ट साइड पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा। इनमें से जो दूसरा ऑप्शन है जो है सिक्योरिटी एंड login, इस ऑप्शन को ओपन करना है। तो चलिए ओपन करते हैं। तो सिक्योरिटी एंड login ओपन हो जाने के बाद सबसे पहला जो ऑप्शन आपको मिलेगा उस ऑप्शन पे आप देख सकते हैं कौन कौन सा डिवाइस पे आपका Facebook अकाउंट login है, और आप चाहे तो उन सारे डिवाइस से अपने अकाउंट को लॉग आउट भी कर पाएंगे। तो इस चीज का भी जरूरत पड़ेगा, तो इसलिए इसके बारे में अभी बाद में बात करेंगे। तो चलिए स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाते हैं और नीचे आ जाने के बाद ये रहा यूज two factor authentication.
तो अगर आप two factor authentication को ऑन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस two factor authentication की राइट साइड पे जो एडिट बटन है आपको उस एडिट बटन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। और क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है ऑथेंटिकेशन ऐप और दूसरा है टेक्स्ट मैसेज। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि टेक्स्ट मैसेज वाला जो ऑप्शन है उसे ही सिलेक्ट कीजिए। तो मैं भी इसे ही सिलेक्ट करने वाला हूं। तो चलिए क्लिक करते हैं यूज टेक्स्ट मैसेज वाला जो ऑप्शन है उस ऑप्शन के ऊपर। और क्लिक करने के बाद अभी आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा। तो इनमें से एक है आपका जो पुराना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है facebook अकाउंट के साथ, वो वाला नंबर आपको दिखाई देगा। तो आप चाहे तो उसी नंबर को सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप न्यू नंबर ऐड करना चाहते हैं तो आपको ऐड फोन नंबर ऑप्शन को सिलेक्ट करना पड़ेगा और सिलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं न्यू नंबर ऐड करूंगा। चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अभी मुझे न्यू मोबाइल नंबर टाइप करना है और टाइप करके कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं फटाफट मोबाइल नंबर टाइप कर लेता हूँ और अभी कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के साथ साथ आपको एक otp मिलेगा, तो उस otp को यहाँ पे टाइप करना है। अगर बाई चांस आपको otp नहीं मिलता है तो आप रिसेंट otp पे क्लिक करके otp ले सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे otp टाइप कर लेता हूँ और यहाँ पे otp टाइप करते ही नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो अभी आपको यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना है, Facebook पासवर्ड, और टाइप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करना है। अभी आपको बस डन पे क्लिक करना है। और अगर आप Facebook नोटिफिकेशन को एस एम एस के थ्रू पाना चाहते हैं तो इसे ऑन करना है, मतलब नोटिफिकेशन को एनेबल करना है। तो इसे अगर आप ऑन करेंगे तो क्या होगा, आपको बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस होगा क्योंकि Facebook पे बहुत सारे नोटिफिकेशन आता है। तो इसे मैं ऑफ ही रखूंगा। चलिए बस डन पे क्लिक कर देते हैं। अभी देखिए two factor authentication ऑन हो चुका है और ये है टर्न ऑफ का बटन। अगर आप two factor authentication को ऑफ करना चाहते हैं तो इस टर्न ऑफ बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। और अगर आप अपना मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर दिख रहा है उसकी ठीक राइट साइड पे आपको मैसेज का एक बटन मिलेगा। तो उस बटन के ऊपर क्लिक करते ही आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है यूज डिफरेंट नंबर और दूसरा है टर्न ऑफ। तो यूज डिफरेंट नंबर पे क्लिक करके आप न्यू मोबाइल नंबर ऐड कर पाएंगे। तो गाइस two factor authentication को ऑन करने के बाद अगर आपका मोबाइल नंबर बाई चांस खो जाता है तब आप कैसे Facebook को लॉगिन करोगे, तो उसके लिए आपको एक बैकअप मेथड भी ऐड करना पड़ेगा। तो बैकअप मेथड पे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, एक है ऑथेंटिकेशन ऐप, दूसरा है सिक्योरिटी की और तीसरा है रिकवरी कोड। अगर आप ऑथेंटिकेशन ऐप यूज करेंगे तो वो आपके मोबाइल पे ही रहेगा और मोबाइल नंबर खोने के साथ साथ वो भी चला जाएगा। और दूसरा है सिक्योरिटी की। तो यार सिक्योरिटी की के लिए आपको अलग से एक यू एस बी की परचेस करना पड़ता है और वो जो की है वो बहुत ही कॉस्टली होता है। तो इसलिए ये जो रिकवरी कोड का ऑप्शन है यही मैं आपको रिकमेंड करूंगा। तो चलिए अभी रिकवरी कोड सेटअप कर लेते हैं। तो सेटअप पे क्लिक करने के बाद अभी आपको गेट कोड्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा।
और क्लिक करने के बाद आपको टेन डिफरेंट कोड्स मिलेगा और इन सारे कोड्स को आपको नोट डाउन करके रखना है, या आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके भी अपने पास अच्छे से रख सकते हैं। जब आपके पास आपका मोबाइल नंबर नहीं होगा तब इनमें से किसी भी एक कोड को यूज करके आपको Facebook अकाउंट लॉगिन करना है। और गाइज कभी भी अगर आपको ऐसा लगे कि किसी ने आपका कोड कॉपी कर लिया है या देख लिया है तो आपको क्या करना है, ये जो सेट न्यू कोड का ऑप्शन है इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपको न्यू कोड मिल जाएगा और जो पुराना कोड है वो बेकार हो जाएगा। और सारे कोड नोट डाउन करने के बाद अभी क्लोज बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए अभी फिर से सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद अभी भी कुछ काम आपको करना है। तो चलिए फिर से सिक्योरिटी एंड login ऑप्शन को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद अभी क्या करना है, यहाँ पे देखिए यूज two factor authentication की ठीक नीचे आपको ऑथोराइज्ड login का एक ऑप्शन मिलेगा और इस ऑप्शन की राइट साइड पे आपको एक व्यू का बटन मिलेगा। तो व्यू के बटन पे क्लिक करते ही आपको जो डिवाइसेस का नेम दिखाई देगा, इन सारे डिवाइस में आपको लॉगिन करने के लिए otp यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो इसलिए मैं क्या करूंगा, इन सारे डिवाइस को सिलेक्ट करूंगा और रिमूव कर दूंगा। अगर आप अपने स्मार्टफोन को ऑथोराइज्ड डिवाइस रखना चाहते हैं तो अपने स्मार्टफोन को छोड़ के बाकी के जितने भी डिवाइस यहाँ पे आपको दिखाई देगा उन सारे डिवाइस को आप रिमूव कर दीजिए। अभी आपको जाना है where you are logged in option पे और उस ऑप्शन पे जाके आपको सी मोर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपको एक लंबा सा लिस्ट मिल जाएगा कि कौन कौन सा डिवाइस पे आपका अकाउंट लॉगिन है। तो अभी मैं क्या करूंगा, इन सारे डिवाइस से मेरा Facebook अकाउंट को मैं लॉग आउट कर दूंगा। तो चलिए एक एक करके लॉग आउट कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप उसे लॉग आउट नहीं करेंगे तो वहां पे आपको otp भी यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी तो उस डिवाइस पे लॉगिन है। इसलिए two factor authentication को ऑन करने के बाद आपको सारे डिवाइस से अपना Facebook अकाउंट को लॉग आउट भी कर लेना है अपने Facebook अकाउंट को सेफ रखने के लिए। चलिए अभी मैं आपको दिखाता हूं कैसे आपको Facebook ऐप के थ्रू two factor authentication को ऑन करना है और कैसे आपको रिकवरी कोड लेना है। तो चलिए मैं Facebook ऐप को ओपन कर लेता हूं और Facebook ऐप ओपन करने के बाद आपको लॉगिन करना पड़ेगा। अगर आपने लॉगिन नहीं किया है तो, मेरा तो पहले से लॉगिन है, तो मैं क्या करूंगा, टॉप राइट कॉर्नर पे जो मेनू बटन है उस मेनू बटन के ऊपर क्लिक करूंगा और क्लिक करके स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाऊंगा और सेटिंग्स एंड प्राइवेसी ऑप्शन को ओपन करूंगा और उसके बाद प्राइवेसी शॉर्टकट्स को ओपन करूंगा और उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है अकाउंट सिक्योरिटी पे और अकाउंट सिक्योरिटी पे सबसे लास्ट ऑप्शन जो आपको मिलेगा वो है यूज two factor authentication, तो उसको ओपन कर लेते हैं। अभी Facebook पासवर्ड डालना है और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। अभी two factor authentication के लिए आपको दो सिक्योरिटी मेथड मिलेगा, एक है ऑथेंटिकेशन ऐप और दूसरा है टेक्स्ट मैसेज। तो चलिए यूज टेक्स्ट मैसेज ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। अभी आपको मोबाइल नंबर सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर आप न्यू नंबर ऐड करना चाहते हैं तो ऐड फोन नंबर की ऑप्शन भी आपको मिलेगा, तो ऐड फोन नंबर पे जाके आप न्यू मोबाइल नंबर ऐड भी कर पाएंगे। तो चलिए मैं मोबाइल नंबर सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूं। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको एक कोड मिलेगा और उस कोड को कंफर्मेशन कोड पे आपको टाइप करना है। अगर आपको बाई चांस कोड नहीं मिलता है तो आप रिसेंट कोड ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके दोबारा कोड ले सकते हैं। और गाइज कोड को टाइप करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। अगर आप Facebook एस एम एस नोटिफिकेशन को ऑन करना चाहते हैं तो इसे आपको ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद आपको डन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं बस डन पे क्लिक करूंगा, Facebook एस एम एस नोटिफिकेशन को ऑफ ही रहने दूंगा। अभी देखिए two factor authentication ऑन हो चुका है। तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाते हैं ऐड बैकअप मेथड पे, और ऐड बैकअप मेथड पे आपको रिकवरी कोड का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको बस इस रिकवरी कोड्स के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद गेट कोड्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और गेट कोड्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते ही आपको टेन डिफरेंट कोड मिल जाएगा। और इन सारे कोड की एक स्क्रीनशॉट लेके आपके पास सेव करके रख लीजिए। अगर आप इस वीडियो को स्किप करके बस इस Facebook ऐप वाले पार्ट को देख रहे हैं तो आपको पता नहीं चलेगा कि इस रिकवरी कोड की जरूरत क्या है और इसको लेकर क्या करना है। इसलिए मैं आपको फिर से बता देता हूं, ये जो रिकवरी कोड है ये आपको तभी जरूरत पड़ेगा जब आपके पास आपका मोबाइल नंबर नहीं होगा, क्योंकि मोबाइल नंबर नहीं होगा तो आपको otp नहीं मिलेगा और otp नहीं मिलेगा तो आप Facebook को लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तब आपको क्या करना है, इस बैकअप कोड को यूज करना है और इस बैकअप कोड में से कोई भी एक कोड को यूज करके आप अपने Facebook अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे। और गाइज कभी अगर ऐसा होता है कि किसी ने आपका जो बैकअप कोड है वो देख लिया है या उसे कॉपी कर लिया है, तब आपको गेट न्यू कोड्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके न्यू कोड लेना है और न्यू कोड ले लेंगे तो क्या होगा, जो पुराना कोड है वो काम नहीं करेगा। तो गाइज two factor authentication तो अभी ऑन हो चुका है। तो चलिए अभी मैं Facebook को लॉगिन करके आपको दिखा देता हूं कि ये two factor authentication किस तरह से काम करता है और two factor authentication को ऑन करने के बाद आपको कैसे लॉगिन करना पड़ेगा। तो लॉगिन के लिए यूजर नेम तो मैंने टाइप कर दिया है, तो चलिए अभी फटाफट पासवर्ड को टाइप करते हैं और उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं। अब देखिए magic, user name password type करने के बाद भी मेरा Facebook अकाउंट लॉगिन नहीं हुआ है। अब मुझे एक सिक्स डिजिट कोड टाइप करके कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा लॉगिन करने के लिए, और ये जो सिक्स डिजिट कोड है वो मेरे मोबाइल पे आ चुका है एस एम एस के थ्रू। और गाइज आपने जिस मोबाइल नंबर को two factor authentication के लिए सेट किया है उसी नंबर पे आपको सिक्स डिजिट कोड मिल जाएगा जब आप लॉगिन करने जाएंगे, और उस कोड को यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है तो आपका लॉगिन हो जाएगा। अगर आपके पास आपका मोबाइल नहीं है या आपका मोबाइल खो गया है तब आपको क्या करना है, आपके पास जो रिकवरी कोड है उस कोड में से कोई भी एक कोड को यहाँ पे टाइप करके कंटिन्यू पे क्लिक करना है लॉगिन करने के लिए। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अभी आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है सेव ब्राउजर और दूसरा है don't save. अगर आप सेव ब्राउजर को सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो क्या होगा, जब आप इस ब्राउजर से दोबारा अपने Facebook को लॉगिन करने जाएंगे उस वक्त आपको ये जो कोड है कोड को यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, बस यूजर नेम पासवर्ड देके जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपका Facebook अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो don't save option को सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए।
और आपका Facebook login हो जाएगा।
तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दो, उसके साथ साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलना। और गाइस अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और चैनल पे नए हो तो यार चैनल को Subscribe करके जाना, उसके साथ साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना। So bye bye and take care.